दोस्तों, अगर आपका इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट था काफ़ी दिनों से, उसको आप रिएक्टिवेट करने जा रहे हैं तो आपका रिएक्टिवेट नहीं हो रहा होगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही होगी। और अगर आपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट किया था या फिर गलती से डिलीट हो गया तो भी उसको एक्टिवेट करने जा रहे हैं तो वो भी रिकवर नहीं हो रहा है। मतलब कुल मिलाकर आपको अपना इंस्टाग्राम अकाउंट रिकवर करना है डिलीट के बाद या फिर डीएक्टिवेट के बाद। तो आज का प्रोसेस समझ लेना, काफ़ी हेल्पफुल है आज की वीडियो, और वीडियो को फुल वॉच जरूर कर लेना। तो अब चलते हैं डायरेक्ट मोबाइल फोन की स्क्रीन पर, आपको सिखाता हूँ कैसे अकाउंट को रिएक्टिवेट करते हैं। तो यहाँ पर आपको सामने मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन दिख रही होगी। सबसे पहले इंस्टाग्राम को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर मैं एक बार आपको लॉगिन पेज पर चलकर दिखाता हूँ, क्योंकि सबसे पहले अगर आपका दूसरा अकाउंट लॉगिन है तो सबसे पहले लॉगिन पेज पर ही आना है। अगर कोई भी अकाउंट लॉगिन नहीं है तो डायरेक्ट आपका लॉगिन पेज ही आएगा। अब मैं लॉगिन पेज पर चलता हूँ, क्योंकि मुझे मेरा अकाउंट लॉगिन करना है तो लॉगिन पेज पर ही जाकर होगा वो। यहाँ पर आ गए हैं लॉगिन पेज, आपको ब्लैक स्क्रीन दिख रही होगी क्योंकि इंस्टाग्राम की ये थोड़ी सिक्योरिटी के लिए है। अब आपका लॉगिन पेज आने के बाद यहाँ पर नीचे एक लाइन दिख रही होगी। पहले तो यूजर नेम और पासवर्ड के जरिए लॉगिन करने का ट्राई करना, अगर कर सके तो। नहीं हो रहा है तो आपको कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। यहाँ पर एक लाइन दिख रही होगी, forgot your login details, get help logging in. आपको इसी पर क्लिक कर देना है जो ब्लू कलर में शो हो रहा है। यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा सामने फाइंड योर अकाउंट का। सबसे पहले तो आपको चेक कर लेना है आपके पास है क्या, यूजर नेम है, मोबाइल नंबर है या फिर ईमेल आईडी है। तीनों चीज़ अवेलेबल है तो भाई बहुत अच्छी बात है। अगर तीनों में से मान लो आपके पास यूजर नेम है तो यूजर नेम डालकर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। यूजर नेम डालने के बाद आपको email ID, send an email या फिर सेंड एन एसएमएस मोबाइल पर डालने के ऑप्शन आएंगे, उन पर क्लिक कर देना। आपके पास लॉगिन लिंक आ जाएगा, ईमेल आईडी पर या फिर मोबाइल नंबर पर कोड आएगा। एक सेकंड में आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। अब मान लो आपके पास यूजर नेम नहीं है या फिर यूजर नेम भूल गए हैं या फिर यूजर नेम से आपको शो हो रहा है अकाउंट नॉट फाउंड ऐसे, यूजर नॉट फाउंड ऐसे कुछ शो हो रहा है, तो आपको यहाँ पर अपने सबसे पहले ईमेल आईडी डाल देनी है। मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ईमेल आईडी डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक लॉगिन कोड आएगा ईमेल आईडी पर। मैं आपको चल चल के दिखाता हूँ ईमेल आईडी पर किस तरह का कोड आता है। अभी चलते हैं लॉगिन में, इनबॉक्स में आ जाना। यहाँ पर देख सकते हैं एक लॉगिन कोड आ गया है। मैंने इसको ओपन कर लिया जिसमें ये कोड दिया गया है, तो ये कोड आपको वहाँ पर डाल देना है। अब मैं कोड डाल देता हूँ। कोड डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही अकाउंट शो हो जाएंगे। जो अकाउंट आपने इस ईमेल आईडी से बनाया, मतलब जिन अकाउंट्स में आपने ये वाली ईमेल आईडी अपडेट की हुई है, वो अकाउंट आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। पहचान लेना मेरा कौन सा अकाउंट है, कौन सा अकाउंट आपको लॉगिन करना है। नेक्स्ट पर क्लिक कर देना, अकाउंट आपका तुरंत लॉगिन हो जाएगा। अभी देख सकते हैं आप सामने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर अकाउंट लोडिंग हो रहा है, लॉगिन होने वाला है, लोडिंग चल रहा है, अकाउंट मेरा लॉगिन हो चुका है, थोड़ा सा लोड हो रहा है। देख सकते हैं अकाउंट मेरा लॉगिन हो गया। इस तरह आपका अकाउंट भी लॉगिन हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं, इनका आपके पास ईमेल आईडी अवेलेबल नहीं है, सिर्फ मोबाइल नंबर है। तो मोबाइल नंबर के लिए आपको क्या करना है, वापस लॉगिन पेज पर चलते हैं एक बार।
अब यहाँ पर आपको वापस गेट हेल्प लॉगिंग इन पर क्लिक करना है। अब फाइंड योर अकाउंट में आपको ईमेल आईडी डाली थी आपने, अब आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है मोबाइल नंबर डाल के। मोबाइल नंबर डालने के बाद भी आपको एक मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, तो उस कोड को पहले डालना है। मेरे पास कोड आ चुका है, कोड ऑटोमेटिक इसने ले लिया है। अब मेरे पास जो मोबाइल नंबर से अकाउंट क्रिएट हुए हैं, ये मतलब जो अकाउंट नंबर, जो अकाउंट मेरे इस मोबाइल नंबर से बने हुए हैं, वो सभी अकाउंट यहाँ पर शो हो गए हैं। चार अकाउंट में मेरे ये वाला मोबाइल नंबर है। अब जिस भी अकाउंट को लॉगिन करना चाहे उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना। कोड तो हमने डाल दिया है, एक सेकंड में लॉगिन हो जाएगा। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, अकाउंट लॉगिन हो रहा है, बस हो जाएगा। ईमेल आईडी से भी इसी तरह लॉगिन होगा, मोबाइल नंबर से भी इसी तरह से लॉगिन होगा, और यूजर नेम और पासवर्ड है तो उससे लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ से अगर आपको समस्या आ रही है, एक परसेंट लोगों को समस्या आएगी, 99% लोगों का तो ये अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। आपको जाना है क्रोम ब्राउजर पर। क्रोम ब्राउजर पर यूजर आईडी और पासवर्ड से अकाउंट लॉगिन कर लेना, हो जाएगा। नहीं होता है तो ईमेल आईडी से ट्राई करना या फिर मोबाइल नंबर से ट्राई करना, अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। फिर इस एप्लीकेशन को मतलब इसमें एप्लीकेशन में कुछ देर के बाद ट्राई करना, क्रोम ब्राउजर में अकाउंट लॉगिन हो जाए तब यहाँ पर भी हो जाएगा, क्योंकि एक बार अकाउंट लॉगिन हो गया आपका तो अकाउंट डिलीट था तो भी एक्टिवेट हो जाएगा और डीएक्टिवेट था तो भी एक्टिवेट हो जाएगा। अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद फिर वो वापस डीएक्टिवेट नहीं होगा। लेकिन डीएक्टिवेट अगर आपने कभी भी किया था तो वो तो लॉगिन हो जाएगा। लेकिन डिलीट वालों के लिए एक बात बता दूं, अगर आपको डिलीट किए हुए तीस दिन से ज़्यादा का टाइम हो गया है, तीस दिन से ज़्यादा हो गए हैं, तो आपका अकाउंट यहाँ पर लॉगिन नहीं होगा। ट्राई मत करना भाई, क्योंकि तीस दिन के बाद अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाता है। इंस्टाग्राम की पॉलिसी है। अगर आपको अपने अकाउंट को डिलीट किए हुए तीस दिन से ज़्यादा नहीं हुआ है, उनतीस दिन हुआ है मतलब, तो उनतीस दिन तक भी ट्राई ट्राई कर लेना, अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। तीस दिन से आगे तो भाई अकाउंट डिलीट हो चुका है, तो आप कहीं पर भी कोशिश मत करना, अकाउंट वापस आएगा ही नहीं। तो यह है अकाउंट को Reactivate करने का प्रोसेस। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।